दोस्तों, जब भी मौसम बदलता है तो हमें सबसे ज़्यादा जो समस्या आती है वो होती है सर्दी, खांसी, जुकाम की। और इस वजह से क्या होता है कि हमारी छाती में, चेस्ट में कफ या बलगम इतना ज़्यादा जमा हो जाता है कि एक तो खांसी ख़त्म नहीं होती, दूसरे जो है इस वजह से और भी बहुत सारी समस्याएं जन्म लेने लगती हैं। जिन्हें अस्थमा की प्रॉब्लम है उनको सांस फूलने की समस्या हो जाती है और कफ बलगम जमा होने से कभी-कभी लोगों को फीवर तक आने लगता है। कफ बलगम की इस समस्या से निजात पाने के लिए दोस्तों आज मैं आपके साथ एक बहुत ही शानदार रेमेडी शेयर कर रही हूँ। ये रेमेडी जो है अगर आपके छाती में ज, जो जमा कफ और बलगम है वो अगर काफ़ी ज़्यादा टाइम से है, छः महीना साल भर भी पुराना है, तो इससे जो है आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। इस रेमेडी को ट्राई करने से पुराने से पुराना जो कफ बलगम है वो निकलकर छाती से बाहर आ जाएगा। यानी कि जब भी आपको खांसी आएगी तो थूक के रास्ते आप जो है इस कफ बलगम को निकाल सकते हैं। तो आज हम ये वीडियो शुरू करने वाले हैं। इस वीडियो में जो रेमेडी मैं शेयर कर रही हूँ, सबसे पहले उसके लिए हमें चाहिए होगी अदरक। अदरक आपको पता है कि कितने बेनिफिशियल गुणों से भरपूर होती है। अदरक खाने के बहुत सारे फायदे होते हैं। अदरक को हमने पील लिया है और अदरक को पील करने के बाद आपको यहाँ पर अच्छे से इसको वॉश करना है और छोटे-छोटे पीसेस में चॉप कर लेना है। अदरक को वैसे आप क्रश करके भी ले सकते हैं, पर अदरक को जिस तरह से हम छोटे टुकड़ों में काट रहे हैं तो इससे भी जो है इसके सारे सत हमारे इस रेमेडी में आ जाएंगे। अदरक जो होता है वो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। ये खांसी से निपटने में तो राहत देता ही है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट होता है जो गले और सांस लेने वाली नली में जो जमा टॉक्सिन्स होते हैं उनको भी बाहर निकालता है, यानी कि जो कफ होते हैं उनको बाहर निकालता है। इसके बाद से जो चीज़ हमें चाहिए होगी वो है दोस्तों दालचीनी। दालचीनी का सेवन इसलिए हम करेंगे यहाँ पर इस रेमेडी में कि इसके सेवन से छाती में जो जमा कफ होता है वो दूर होता है। बलगम के हटने से हमारी चेस्ट क्लियर होती है, साथ ही सांस की नली को साफ करने में भी दालचीनी का बहुत बड़ा रोल होता है। दालचीनी जो होता है वो हमें फ्लू, सर्दी, खांसी और गले की तकलीफ को दूर करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। इसमें भी होते हैं बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट जो हमारे शरीर को हेल्दी रखने में हेल्प करते हैं। साथ ही जो कफ जमा होती है, जो बलगम जमा होता है, उसको क्लियर करने में ये बहुत ही बेनिफिशियल होता है। दालचीनी के एक छोटा सा टुकड़ा लेंगे, एक इंच का टुकड़ा लेना है। अगर आपके पास दालचीनी का पाउडर है वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट जो चीज़ है दोस्तों वो है मुलेठी। यहाँ पर मैं आपको मुलेठी दिखा रही हूँ। मुलेठी जो होता है वो कई तरह की बीमारियों को ख़त्म करने में हेल्पफुल होता है। वैसे तो ये एक झाड़ी जैसा पौधा होता है। आमतौर पर इसका इस्तेमाल जो होता है ये पौधे की तने की छाल को सुखा कर किया जाता है और यही तने की जो सूखी हुई छाल होती है ये मार्केट में मिलती है। हम यहाँ पर मुलेठी का थोड़ा सा इस्तेमाल करने वाले हैं। मुलेठी का कैसे इस्तेमाल करेंगे इस रेमेडी में ये मैं आपको आगे बताऊंगी। ये जो जड़ी बूटी होती होती है, इसका स्वाद जो होता है वो चीनी की तुलना में थोड़ा मीठा होता है। इसमें बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं जैसे कि फ्लेवोनाइड्स होता है। इसकी एक बहुत सारी मात्रा इसमें होती है। ये विटामिन ई और बी का अच्छा सोर्स होता है। इसमें कई सारे फाइटोन्यूट्रिएंट्स भी होते हैं जो हमारी बॉडी में, मतलब बॉडी को गर्माहट देने में, उनको हेल्दी रखने में हेल्प करता है।
मुलेठी जो होता है वो पेट के रोगों में सहायता करता है, साथ ही सूखी खांसी को दूर करता है। अब इन सारी चीज़ों को हम लिया है, लेकिन अब इसके बाद से जो चीज़ हमें चाहिए होगी वो है दोस्तों तुलसी। तुलसी के पत्ते इजीली हमारे घर में मिल जाते हैं। तुलसी के पत्तों को लेकर अच्छे से इनको पहले वॉश कर लीजिए। तुलसी जो होती है नाक, श्वास नली और फेफड़ों में जमा कफ को निकालने में मदद करती है, जिससे अगर आपको अस्थमा का भी अटैक है, सिंपल सर्दी जुकाम है या फेफड़ों के रोग हैं, इन सारी चीज़ों से तुलसी बचाव करती है। अगर आपको इन्फ्लुएंजा हुआ है, गले में खराश है, तो आप तुलसी के पत्तों को यूज़ करिए। डेली अपने इसे चाय में, पानी में या एक तरह का काढ़ा बनाकर आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तुलसी हमारे पूरे दिन की जो थकान होती है उसको भी झट से दूर कर देती है। जब अगर आपको तेज फीवर है तो तुलसी की पत्तियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। तुलसी जो होती है नाक, श्वास नली और फेफड़ों में जो कफ होता है उनको तो निकालती ही निकालती है, साथ ही नॉर्मल सर्दी जुकाम है, अस्थमा की शिकायत है, उनको भी दूर करती है। तो यहाँ पर तुलसी के पत्ते हम जो है थोड़े से लेंगे, तो लगभग सात से आठ पत्ते हम ले लेंगे। अब एक पैन में हम डालेंगे एक बड़ा कप भर के पानी, यानी कि मुझे एक छोटे कप से ये रेमेडी तैयार करनी है, तो यानी कि कुल दो कप, यानी कि एक बड़ा कप मैंने यहाँ पर पानी लिया है। पानी को गैस पर रख देंगे, पानी को गर्म होने देते हैं। इस टाइम पर हम अपनी कुछ एक चीज़ें ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैं ऐड कर रही हूँ कटा हुआ अदरक और दालचीनी, दोनों चीज़ों को डालकर पानी में छोड़ देंगे। जब इस पानी में हल्का हल्का सा वो उबाल आने लगेगा तब हम ऐड करेंगे अपनी यहाँ पे तुलसी के पत्ते। तो तुलसी के पत्ते एक बार मैंने छः से सात ले लिए हैं। अगर तुलसी के पत्ते आपके पास छोटे-छोटे हैं, श्यामा तुलसी है या रामा तुलसी है, कोई मैटर नहीं है, जो तुलसी के पत्ते आपको मिले वो आप ले लीजिए। बस पत्ते छोटे हों तो थोड़ी क्वांटिटी बढ़ा दीजिए, इनको हल्का हल्का सा इस तरह से कुचल कर या फिर हाथों से तोड़ कर क्रश करके डाल दीजिए। इनको अब हम पकाने वाले हैं सिम फ्लेम पर, लेकिन सिम फ्लेम पर पकाने से पहले दोस्तों यहाँ पर हम डालेंगे तेज पत्ते का एक पत्ता, एक छोटा सा ही पत्ता लेना है और इस पत्ते को हल्का हल्का सा क्रश करके डाल दीजिए। ये पत्ता जो होता है एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर होता है और ये हमारे कफ बलगम को निकालने में भी बहुत अच्छे तरीके से वर्क करता है। अब इन सारी चीज़ों को हम पकने देते हैं। आपने सोचा होगा कि हमने मुलेठी तो डाली ही नहीं, मुलेठी डालने का थोड़ा सा बाद में टाइम है। अब ये जो जब पत्ते हमारे पक रहे हैं इसे हम पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए। दो से तीन मिनट पकने के बाद आप देखेंगे कि पानी का कलर चेंज हो गया है। तो इस टाइम पर हम डालेंगे मुलेठी का पाउडर। अगर आपके पास खड़ी मुलेठी है तो आप शुरू में अदरक के साथ ही डाल दें। मैं यहाँ पर ये इस्तेमाल कर रही हूँ मुलेठी के पाउडर का। तो एक बटे चार टीस्पून चम्मच जो मैंने लिया है मुलेठी का पाउडर, इसलिए मैं यहाँ पर बाद में ऐड कर रही हूँ क्योंकि हमारे पास पाउडर था तो हम पाउडर का इस्तेमाल करने वाले हैं। खड़ी मुलेठी को आप शुरुआत में डाल सकते हैं। अब इस पाउडर को डालने के बाद भी दो से तीन मिनट हम पकाएंगे। इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक ये पानी पक कर एक कप यानी कि हाफ कप ना रह जाए, उस बड़े कप का हाफ कप रह जाए। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये पानी बहुत अच्छी तरीके से पक गया है, यानी कि ये काढ़ा जो है हमारा बहुत ही बढ़िया से बनकर तैयार हो चुका है। इसे अब हम गैस से उतार लेंगे, गैस को बंद कर देंगे। हल्का सा ठंडा होने देते हैं। ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है क्योंकि ये मिक्सचर जो है हमें ही कंज्यूम करना है गरम-गरम ही।
अब इसको आप छान लीजिए। छानने छानने के लिए आप जो है किसी छन्ने का इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये जो मैजिकल ड्रिंक तैयार हुआ है दोस्तों, आप इसे मिश्री डालकर, गुड़ डालकर या फिर शहद डालकर कैसे भी ले सकते हैं, जो भी आपकी चॉइस हो जिन चीज़ों की, वो उसको साथ लेकर आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ कि इसे हम शहद के साथ इस्तेमाल करने वाले हैं, क्योंकि शहद जो होता है वो हमारे गले की कंजेशन को दूर करता है। खांसी आ रही है तो खांसी को रोकता है, गले को एक तरावट देता है, जिससे खांसी से होने वाली जो गर्दन की खुजली होती है, खराश होती है, वो भी दूर होती है। तो शहद के बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स भी होते हैं। एक छोटा चम्मच भर के शहद लिया है, शहद को मिला लेंगे। अब ये जो काढ़ा हमने तैयार किया है, इसे आपको दो टाइम लेना है, यानी कि एक छोटा कप काढ़ा आपको सुबह लेना है और एक कप शाम को लेना है। कफ बलगम की जितनी भी समस्या है वो आपकी इस काढ़े से दूर होने वाली है, आपको बहुत ज़्यादा निजात मिलने वाली है। इस काढ़े को आपको पीना है हल्का हल्का गर्म में ही, बहुत ठंडा नहीं करना है, गुनगुना या फिर गर्म में पीना है। इसे आप सिप सिप करके पीजिए सुबह और शाम। आप देखेंगे कि आपको कितना ज़्यादा रिलीफ मिलने लगा है। एक से दो टाइम पीते ही आपके जो कफ और बलगम का जो एक टाइट होता है हमारे चेस्ट में, वो धीरे धीरे पिघलने लगेगा, मेल्ट होने लगेगा और आपको खुद लगेगा कि आपकी छाती जो है क्लियर होने लगी है। खांसते समय आपको जो है ये कफ बलगम ऑटोमेटिक जो है खांसी से बाहर आने लगेगा। आप इसको थूकते रहिए और फिर देखिए कि आपके जो है छाती में जमा हुआ बलगम कैसे धीरे धीरे एक से दो दिनों में ही हल्का होकर क्लियर होने लगता है। दोस्तों, इस रेमेडी में जो भी चीज़ें हमने ऐड करी हैं वो सारी चीज़ें घर पे इजीली अवेलेबल होती हैं। बहुत ही आसानी से आप उनको लेकर ये काढ़ा बना सकते हैं। घर में जिसको भी ये प्रॉब्लम है ये काढ़ा बना कर दीजिए। अगर बच्चों को ये प्रॉब्लम है तो बच्चों को भी आप थोड़ा थोड़ा यानी कि एक बटे चार कप ये काढ़ा बना कर दे सकते हैं। बच्चों को भी फ़र्क पड़ेगा इससे और बड़ों को तो बेनिफिट इससे मिलेंगे ही मिलेंगे। कितनी भी पुराना छाती में जमा हुआ कफ बलगम होगा, इससे बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। तो होप करती हूँ दोस्तों कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी करिएगा। फिर मिलते हैं मेरे नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।